Hi everyone, so मैं हूँ भावना बातला from the wheel of fortune 369 से आप सबी की tarot card reader और आज हम check out करने वाले हैं कि आपके person के देर रात क्या ख्यालात हैं आपको लेकर late night thoughts आपके person के क्या है, क्या energy है आपके person के बारे में सोच करें Please divine universe angels spirit guides help करें मेरे viewers को जानने में कि उनके person के देर रात क्या सोच है उनको लेकर Okay So यह कुछ cards है इनको ले रेते हैं हम The hanged man, the magician Eight of cups Ace of swords One more Nine of swords At the bottom we have justice चलिए आज खुद ही divine ने आपके लिए cards भेजे हैं I believe के जितने लोग इसे देख रहे हैं अगर आप इतनी सारी readings में से इस reading में आए हो तो definitely कोई message है आप के लिए इस reading में तो guys यहाँ पर जो Zoriac signs है पहले मैं आपको वो बता देती हूँ Cancer, Scorpion and Pisces Aries, Leo and Sagittarius आज बहुत जादा strong के इस reading में यह आपके person के Zoriacs हो सकते हैं तो guys जैसे आज Late night thought हम आपके person के Read कर रहे हैं तो यहाँ पर्ना सबसे पहले मुझे इसे दिक रहे है जैसे आपने न आ अपने person का बहुत जादा इंतजार करा है बहुत जादा इंतजार करा है और आपके person ने आपको बहुत जादा इंतजार करवाया है ठीक है चाहे वो commitment से related हो चाहे वो marriage से related हो ठीक है लेकिन आप ऐसा सोचते हो कि इतना इंतजार करने के बाद भी मुझे क्या नसीब हुआ है इस relationship में इतना इंतजार मैंने इस relationship में करा है अपने person से शादी के लिए एक stable relationship के लिए एक commitment के लिए यह simply सिर्फ एक I love you सुनने के लिए आपने इतना इंतजार करा है और आपको इस relationship में क्या मिला आपको ऐसा लगता है कि मुझे सर्फ इसमें धोका मिला है मुझे सर्फ इसमें cheating मिली है ठीक है मेरे person ने मुझे ही manipulate करने की कोशिश करी है इतना injustice मेरे साथ हुआ ह क्या मैं definitely this injustice को deserve करते हूँ तो कहीं न कहीं मुझे वो आपका इंतजार दिख रहा है कहीं न कहीं जो आपने धोका दिया है वो चीज़ दिख रही है और आपके person भी कहीं न कहीं इसी बारे में सोचते हैं उनको ऐसा लगता है कि उन्होंने आपको इतना इंतजार करवाया है ठीके और आज वो रात को यही बैटकर भी सोच रहे हैं कि इस इंतजार का क्या मतलब शायद इतना इंतजार उनको ये realize हो रहा है कि कोई और नहीं कर सकता उनके लिए जितना इंतजार आपने उनके ले करा है इतना प्यार उन्हें कोई नहीं कर सकता जितना प्यार आपने उनके लिए करा है, चाहे उनके जिन्दिए में कितने ही लोग आए हूँ, कितने ही लोग गए हूँ, कितने ही रिलेशनशिप में वो पास्ट में रहे हूँ, में भी उनकी पास्ट रिलेशनशिप जादा अच्छी नहीं थी, ठीके लेकिन यहाँ पर जो मुझे दिख रहा है कि इस प्यार को वो खोना नहीं चाहते हैं, इस प्यार को वो अपने हाथ से जाने देना नहीं चाहते हैं, और इसलिए वो आज रात भी शायद प्रपरली ना सो पा रहे हैं, ठीके, और बहुत ज़ादा overthinking की situation में है, बहुत ज़ादा आपको याद कर रहे हैं, और आपको या का कार्ट भी है ये Ace of Swords जहां पर यह दिख रहा है कि जैसे अब उनकी आँखों पर से पर्दे हट रहे हैं अगर आपके relationship में कोई third party interference है ठीक है और उस third party ने बहुत जादा negativity आपके person के mind में भरी है वो third party बहुत जादा चलाख है और उस third party ने धोके से आपके relationship को इतना relationship में सफर कराया आप दोनोंने आप दोनोंने इस relationship में बहुत कुछ सहा है आपके person आपसे genuinely बहुत प्यार करते थे लेकिन शायद उस third party की negativity की वज़े से वो आज बदल चुके थे और उन्होंने आपको ये no contact दिया तो यहाँ पर मैं ये चीज कहूंगी कि Ace of Swords उस clarity को लेकर दोल ये उन पर्दो को हट रहे हैं जो पर्दे उंकी आँखों पर पड़े बढ़े हुए थे जो आपके person की आङदक पर जो पर्दे पढ़े ते ना उन पर्दो को thun pea sev dwell उतल पार आइज आ गळे थे अंको ne च्षूट बोले थे उनको मैनि ब्ले дав ठाब्दे तो वह थर्ड पार्टी ने जान पूछ कर आपको आपको नीचा दिखाया है और अब वो clarity उनको मिलती हुई दिखाई है जो आपके person है अभी तक वो जो है एक waiting की energy में दिख रहे थे कि सही वक्त का जैसे इंतजार कर रहे थे आपसे contact करने के लिए अभी तक वो एक ऐसी energy में दिख रहे थे कि जहां पर वो action नहीं ले रहे थे लेकिन जहां पर यह magician का card है वो यह चीज़ बता रहा है कि अब वो बिल्कुल जैसे effort पाने के लिए relationship में ready हो रहे हैं जैसे अब वो जो है इस relationship को आगी लेकर जाना चाहते हैं आपके साथ future बनाना चाहते हैं आपके साथ future बनान सही होता तो आपके साथ वो शादी करते अपने घरवालों को मनाते अगर घरवाले उनके नहीं मान रहे हैं ठीक है और आगे marriage करते आपके साथ घूमने जाते एक अच्छा future create करते तो magician उस future को show कर रहा है जहां पर वो आपके साथ रहना चाहते एक stable relationship में अब लाना चाहते ह रहे हैं कि अब उन्हें genuinely उस third party के साथ ही रहना है या आपके साथ रहना है क्योंकि अब वो यू घुट-घुट कर नहीं रहना चाहते हैं अभी तक वो घुट-घुट कर आपके इस third party के साथ रह रहे हैं ठीक है इस third party के इस साथ एक मजबूरी में वो रह रहे हैं ठीक है लेकिन अब वो third party को भी छोड़ना चाहते हैं और आपको कुसी तरीके का action या outcome इस relationship में show करना चाहते हैं वो दिखाना चाहते हैं कि इस relationship में ठीके अब वो effort पाएंगे कि वो honest हो चुके हैं अब वो बदल चुके हैं अब वो सुधर चुके हैं वो आपकी value करना चाहते हैं अब वो यह समझ चुके हैं कि आप उनके लिए जरूरी हो अब वो आपको वापस से आकर वो बातें नहीं कहना चाहते हैं जो वो पहले आप से कह रहे थे कि मुझे तेरी जरूरत नहीं है या आप मैं नहीं चाहता तुझे ठीक है जब से तु मेरे जिन्दगी में आई है तब से नेगेटिव ही हो रहा है सब कुछ ऐसा कुछ कहा था उन्होंने आपको पास में जिसे याद करके आप रोते थे लेकिन अब अब वो उनकी ख्यालाद बदल चुके हैं अब वो आपको ये चीज़ शो करना चाते हैं कि वो कितने ओनेस्ट हैं इस लव में कितने सच्चे हैं इस प्यार में ठीके और अब वो आपको ये चीज भी शो करना चाते हैं कि उन्हें वाक्य में आप सेब सच्चा प्यार हो चुका है आपकी एहमियत समझ में आ चुकी है ठीके तो आज देर रात भी वो इस relationship को सही करने के बारे में एक सच्चा प्यार बनने के अभी तक तो उन्हें सिर्फ ये मालूं था कि आप सच्चा प्यार हो लेकिन अब वो ये भी सोच रहे हैं कि उन्हें भी आपके लिए सच्चा प्यार बनना है एक loyal love बनना है तो वो यही एच देर रात भी सोच रहे हैं ठीके तो ये उनकी कही न कही feeling है अगर definitely आपके साथ resonate हो तो like, comment, follow, share करकर मुझे जरूर बताएं this is all for today, thank you, bye bye, take care